आगरा में सरवाधेट लोग की एड चैनल सीन्यूस की एड को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें ताजनगरी में सोमार से तस्वीर कुछ बदली-बदली सी नजर आ रही है लखनाउस से आई टीम के बाद से स्वास्तिवाएं और बेतर होती जा रही है जिला अस्पताल में भी लोगों के हितों को ध्यान में रखते हुए ओपडी सेवा शुरू कर दी गई है ताजनगरी में लगतार संक्रमित मरीजों की संख्या दिन मदिन बढ़ते जा रही है ऐसे में बढ़ते हैं आकड़ों पर लगाम लगाने के लिए स्वास्तिवाग जिला प्रसासन द्वारा कई बड़े कदम उठाए गए है इस दोरान लखनोस से आई टीम ने भी अस्पतालों करनेक्शन किया साथ ही ताजनगरी की जनता को इलाज को लेकर किसी प्रकार के असुबधा ना हो इसका अभी ख्याल लखा गया जिसके चलते अस्पताल में ब्योष्थाओं को लेकर कुछ बदलाओ भी किये गए है साथ ही OPD सेवा को भी बहाल किया गया है जिसका मुक्ष देश्य जरूरतमन मरीजों को समय से और सही इलाज मिल सके हलाकि ज़रान मरीजों डॉक्टर के साथ साथ पेरे मेडिकल स्टाप को भी एहतियात अंसाउधानी बरतने को कहा गया है मैंने मेडिकल इमर्जंसी स्टाजिकल इमर्जंसी ओर्टोपेटिक्स स्ट्रमा opener इंचसी पीडरीार के इमर्जंसी तीन दिन से हम चला रहे हैं मरीज भरती कर रहे हैं और सारा काम पतने इसमेक्याश क्ञार पना अबिए कहना जल्दबाजिए होगा अभी कम्मुनिटी में माइट सा बताया गया लेकिन संख्या पर ना जाएं आप सब के सेंपल हो रहे हैं सब चिन्नित हैं गवरानी की कोई बात नहीं है जितने भरती हो रहे हैं उसमें से आधिज ज्यादा ठीक हो के घर भी जा चुके हैं और मीडिया ने अच्छी ख़बर यह बनाई है पॉजिटिव माहौल बनना चुरू है जो तत्थ मीडिया पूरी तरह से सामने ला रहा है जन त साती अगर बात करें लॉगडाउन 3 की तो लॉगडाउन 3 में अब चीज़ें काफी हद तक सामने होती जा रही है बात करें स्वास सेवां को लेकर तो वह भी धीरे धीरे अपनी पट्री पर लोट रही है आप जला स्पताल में जहां एक कुछ समय पहले तक बंद कर दी अंदर जाके अपने जो चिकिस्तक है चाहें वो खाजी जुखाम से रिलेटेड हो चाहें वो अस्थी रोग से रिलेटेड हो यह उन डॉक्टर को जाकर दिखाएंगे और डॉक्टर से परामर्स लेंगे तो यह एक अच्छी खवर है ताजनगरी के लिए के एसन मेडिकल क सब्सक्राइब को दिखा सकते हैं और परामर्स लेकर दवाई ले सकते कैमरा पर्सन रामिश्वर के साथ अनिल कुमार्स सिनी जागरा